नमस्कार, welcome to my Ayushvani channel. आज हम लेक्चर सीरीज़ में बात करेंगे कला शारीर की। ये दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, पीजी पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और बीएएमएस में तो आता ही आता है। बीएएमएस में किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और एमडी में इसमें से क्वेश्चंस किस टाइप के पुटअप होते हैं, इन दोनों ही चीज़ों को आज के वीडियो में बताया जाएगा, किस प्रकार से हमें इसको तैयार करना है। तो देखते हैं, सबसे पहले कला की परिभाषा देखते हैं। कला को बताया गया है कि धात्वाशयांतर मर्यादा, यानी कि धातु और आशय के बीच की जो मर्यादा है उसे कला कहा गया है। ये एमडी पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका रेफरेंस ये पूछा जाता है कि धात्वाशयांतर मर्यादा किसने कहा है, या दे के ये भी दे के पूछते हैं कि धात्वाशयांतर मर्यादा किस चीज़ के लिए कहा गया है, त्वचा के लिए, कला के लिए, या संघात सीमंत किसके लिए कहा गया है। धातु तो हमें सभी को पता है कि धातु होता है, हमारे शरीर में सात धातुएं होती हैं जो हमारे शरीर को धारण करती है। आशय को यहाँ पर बताया गया है रिक्त स्थान, तो धातु और आशय, आशय यानी कि कोई भी रिक्त स्थान और उसमें जो प्रेजेंट है धातु, उन दोनों के बीच की जो मर्यादा है, मतलब जो मेम्ब्रेन वगैरह कुछ है, उसको जो है हम कला बोलेंगे। इसको इनर कवरिंग के फॉर्म में भी कह सकते हैं। तो इसमें इन्होंने स्वरूप के बारे में बताते हुए बताया है कि स्वरूप मतलब कैसी कला दिखती है। तो कला के बारे में बताया कि यथा ही सारा काष्ठेषु छिद्यमानेषु दृश्यते, यानी कि काष्ठ यानी लकड़ी, लकड़ी को छिद्यमानेषु छेदने पर सारह दृश्यते, जिस प्रकार से उसका सार दिखाई देने लगता है, वैसे ही तथा ही धातु मांसेषु छिद्यमानेषु दृश्यते, वैसे ही मांस का छेदन करने पर धातु दिखाई देने लगता है। स्नायु बिश्चा प्रतिच्छान, यह किस रूप में मिलेगी? यह स्नायु को भी प्रतिच्छान मतलब आवेष्टित करती है, मतलब ढक सकती है स्नायु के फॉर्म में भी। संततश्च जरायुड़ा, ये जरायु के फॉर्म में भी ढक सकती है। श्लेष्मणा वेष्टितांश्च भी, यह श्लेष्मा के रूप में भी ढक सकती है और इसी को त्वचा कहा जाता है। तो इस प्रकार से इन सबको बताया गया है। स्नायु को यहाँ पे तंतुओं से ले सकते हैं, जरायु मेम्ब्रेन, सीरस मेम्ब्रेन और श्लेष्मा को म्यूकस मेम्ब्रेन से लिया जा सकता है। आचार्य गणनाथ सेन ने भी बताया है कि पतले रेशमी वस्त्र के समान भिन्न भिन्न प्रकार की रचना वाली, यानी कि ये बिल्कुल पतली त्वचा होती है, पतले रेशमी वस्त्र जैसी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट टाइप की होती है और सभी आशयों को अंदर और बाहर से ढकने वाली जो झिल्ली होती है उसे कला कहते हैं। स्थान और कार्य के अनुसार इसके भेद बताए गए हैं। तो यहाँ कोड बताया गया है मार मेष पुपिशु, माँ से मांसधरा कला, र से रक्तधरा कला, मे से मेषधरा कला, श्ल से श्लेष्मधरा कला, पू से पुरीष धरा कला, पी से पित्त धरा कला और शु से शुक्र धरा कला। यह कोड आप सभी बच्चे याद कर लें, ये इंपॉर्टेंट है। ये एमडी में भी यही पॉइंट को कोड आप चलाइए, इजी है। और बीएएमएस में एग्जाम में आपको नहीं लिख के आना है, सिर्फ एग्जाम में आपको ये प्रिपेयर करके रखना है थ्रू this code.
अब हम एक एक कला के बारे में बात करेंगे। तो ये प्रथमा मांसधरा कला है, ये द्वितीया, तृतीया, चतुर्था, पंचमा, षष्ठी और सप्तमी शुक्रधरा कला। तो प्रथमा मांसधरा कला के बारे में बात कर लेते हैं। प्रथमा मांसधरा कला यह यथया यस्याम मांसे सिरा स्नायु धमनी स्रोतसाम प्रताना भवंती। जिस मांसधरा के मांस में सिरा स्नायु धमनी स्रोतस, मतलब कि सिरा स्नायु धमनी स्रोतस, ये चार चीज़ें प्रतान के तरीके से जहाँ पे फैली रहती हैं, जिस झिल्ली के थ्रू, जिस कला के थ्रू फैली रहती हैं, उसको मांसधरा कला कहते हैं। यहाँ पे उदाहरण देते हुए इन्होंने बताया है कि यथा विस्मृणालानी विवर्धन्ते समन्तता, जिस प्रकार से विस्मृणालानी यानी कि मृणाल यानी कमल, जिस प्रकार से जो कमल है उसका बिस यानी कि जो उसका नाल होता है, जो उसका मेन तंतु होता है, वह जिस प्रकार से विवर्धनते, जिस प्रकार से वो फैला रहता है, भूमौ पंकोदक स्थानी तथा मांसे सिरादया। भूमौ पंकोदक मतलब भूमि में, पंकोदक मतलब जहाँ पर कीचड़ युक्त गंदा जल है वहाँ पर। तो जिस प्रकार से कमल जो है वो अपनी नाल को फैलाए रखता है, उसी प्रकार से मांसे सिरा आद्या, आद्या का मतलब यहाँ पे सिरा स्नायु धमनी स्रोत सबसे लिया गया। तो उसी प्रकार से मांस धरा कला में यह सारी चीज़ें प्रतान के रूप में फैली रहती हैं। यह उदाहरण दिया गया है। अब देखिए एमडी पॉइंट ऑफ व्यू से यह श्लोक देके पूछा जा सकता है कि यह श्लोक किस कला के बारे में दर्शाता है, मांसधरा कला, रक्तधरा कला, मेदधरा कला, किसके बारे में? तो आपको उत्तर बताना होगा मांसधरा कला। अब हम दूसरा आते हैं रक्तधरा कला। दूसरा द्वितीय रक्तधरा कला मांस अभ्यंतरता, अर्थात ये मांस के अंदर स्थित होती है। तस्याम शोणितम विशेषतश्च, विशेषतः इसमें शोणित होता है, रक्त होता है, रक्त को धारण करती है। सिरासु यकृत प्लीहोश्च भवति, यह स्थान बताया गया है कि सिराओं में यकृत और प्लीहा में यह होती है। इसको उपमा देते वक्त कहा गया वृक्षाद यद्यथा अभिप्रपाहात क्षीरणः क्षीरम आश्रवित, यानी कि क्षीरी वृक्ष यानी कि दूध देने वाले जो वृक्ष होते हैं, दूधिया जो वृक्ष होते हैं, उन पर आहत करने से जिस प्रकार से क्षीर यानी दूध निकलता है, उसी प्रकार से मांस को क्षत करने से शीघ्र ही, क्षिप्रम मतलब शीघ्र ही शोणित रक्त जो है वो निकलता है। तो इस प्रकार से रक्तधरा कला को बताया गया है। तीसरा आता है मेदोधरो कला, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर इन्होंने मेद के साथ साथ सरक्त मेद, मज्जा, वसा सबके बारे में बताया है। तो तृतीय मेदोधरा नाम मेदो ही सर्वभूतानाम उदरस्थम अणुअस्थिषु च। तीसरी मेदोधरा कला है और मेदो ही सर्वभूता नाम यानी कि मेद जो है वो सभी भूतों के यानी सभी प्राणियों के उदर में स्थित होती है मेदोधरा कला। अणु अस्थिषु च और छोटी अस्थियों में भी पाई जाती है। महत्सु च मज्जा इति, अब यहाँ इन्होंने बड़ी छोटी अस्थियों का वर्णन किया है तो साथ ही इन्होंने बता दिया है कि जो महत्सु अर्थात जो बड़ी अस्थियाँ होती हैं उनमें मज्जा रहती है। तो इन्होंने यहाँ पे बड़ी अस्थि छोटी अस्थि का विभाजन बिल्कुल क्लियर कट बता दिया है आचार्य सुश्रुत ने कि छोटी अस्थियों में मेदोधरा कला होती है या मेद होता है और बड़ी अस्थियों में मज्जा होती है। यहाँ बताते वक्त इन्होंने कहा स्थूल अस्थिषु विशेषण मज्जा तो अभ्यंतर आश्रिता, अर्थात मज्जा जो है वो स्थूल अस्थियों में पाई जाती है अथ इतरेषु, इसके अलावा सर्वेषु सरक्तम मेद उच्यते, इसके अलावा जितनी भी छोटी अस्थियां बसती हैं उन सब में मेद और मेद में भी सरक्तम मेद ही पाया जाता है। मेद और मज्जा का वर्णन करते वक्त यहाँ पे इन्होंने वसा के बारे में भी बता दिया है कि शुद्ध मांस्य यह स्नेह सा वसा परिकीर्तिता, अर्थात शुद्ध मांस का जो स्नेह होता है उसे ही वसा कहते हैं। तो इस प्रकार से इन्होंने वसा को, सरक्त मेद को और मज्जा को यहीं पर डिफाइन कर दिया है। ये तीनों ही श्लोक B A M S point of view से और M D point of view से तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम अगला आते हैं श्लेष्मधरा कला। चौथी आती है हमारी चतुर्थी श्लेष्मधरा कला। सर्वसंधिषु प्राणभूतानां भवति, अर्थात प्राणियों, सभी प्राणियों में ये सभी के संधियों में पाई जाती है। इसको बताते वक्त इन्होंने बताया है कि यथा हक्ष चक्रम भव प्रवर्तते स्नेह अभ्यक्ते, जिस प्रकार से जो चक्र है उसके जो अक्ष हैं स्नेह से सिंचन करने पर ठीक प्रकार से काम करते हैं। संदेह साधु वर्तन्ते संश्लिष्टा श्लेष्मणा तथा, उसी प्रकार से श्लेष्मधरा कला में वह श्लेष्म जो है वो सभी प्रकार की संधियों में सॉफ्टनेस जो है वो बनाए रहता है। इस प्रकार से इसको लिप्त संधियाँ अच्छी तरह कार्य करती हैं। अब आता है पुरीषधरा कला। पांचवी पुरीषधरा कला है। इसके बारे में बताया गया कोष्ठे मलम अभिविभजते पक्वाशयस तथा कोष्ठम मलम अभिविभजते, यानी मल का जहाँ विभाजन स्थित होता है, पक्वाशय मल का जहाँ विभाजन होता है, पक्वाशयस तथा मतलब पक्वाशय में स्थित, कोष्ठ के अंदर पक्वाशय में स्थित मल का विभाजन जिस कला के थ्रू होता है, जिस कला में होता है, उसे पुरीषधरा कला कहते हैं। उदाहरण देते हुए इन्होंने बताया है तुलना करते वक्त कि यकृत समन्तात कोष्ठम च तथा अंतराणि समाश्रिता, अर्थात यकृत समन्तात यानी कि यकृत और कोष्ठ के पास जो भी आंत्र का भाग होता है वहाँ पर उंडुकस्थम विभजते मलम मलधरा कला, जितना भी स्थान होता है वहाँ पे जो कला होती है उसे मलधरा कला कहते हैं। और यह मलधरा कला, ये इसको उंडुकस्थम यहाँ पे विशेष स्थान इसका बताया गया है कि यहाँ पे मल का विभाजन स्टार्ट हो जाता है। मॉडर्न लेवल पे हम देख सकते हैं कि उंडुकस्थ को अगर हम सीकम मान लें तो हम मान के चलते हैं कि सीकम जो होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट स्टार्ट हो जाता है और यहाँ से हमारा वाटर एब्जॉर्प्शन स्टार्ट हो जाता है और फीकल मैटर बनना शुरू हो जाता है। उसके बाद छठी आती है पित्तधरा कला। पित्तधरा कला कहाँ स्थित होती है बताया गया पक्वाशय उपस्थितम धारयति या चतुर्विधम अन्नपानम आमाशयात प्रच्युतम, यानी कि जो अन्य आमाशय से निकलकर पक्वाशय में उपस्थित होता है, पक्वाशय की तरफ जाता है और किसको धारण करता है, चतुर्विधम अन्नपान, जो चतुर्विध अन्नपान को धारण करता है उसे पित्तधरा कला कहते हैं। अब आमाशय यानी स्टमक से निकल रहा है, लार्ज इंटेस्टाइन की तरफ जा रहा है, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट ये हो सकता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में जो कला होती है उसे पित्तधरा कला कहते हैं। और यह जो चतुर्विध अन्न बताया ये कौन है, ये है अशित खादित पीत लीड़। अशित मतलब भात टाइप का सॉलिड मटेरियल, खादित खादित लड्डू टाइप का, पीत यानी पीने वाला और लीड यानी कि अवले अर्थात चाटने टाइप वाला रबड़ी और अवले इत्यादि। कोष्ठगत निर्णाम तत्जीर्यति यथा कालम शोषितम पित्त तेजस, यह पित्त के द्वारा मतलब तत् जीर्यति यथा कालम अर्थात ठीक समय पर जीर्ण होता है, इसका मतलब जीर्ण होता है। और कैसे जीर्ण होता है? पित्त तेजसा, पित्त के तेज से जीर्ण होता हुआ फिर यह शोषित हो जाता है। तो इस प्रकार से पित्तधरा कला को बताया गया है। यह श्लोक आपको लर्न नहीं करने हैं, अगर आपके अंदर क्षमता है लर्न करने की तो आप इस श्लोक को बीएएमएस के पॉइंट ऑफ व्यू से लर्न कर सकते हैं, जो एमडी में भी काम आएगा। लेकिन साथ ही साथ अगर आप नहीं लर्न कर पा रहे हैं तो पित्तधरा कला को जो ये उपमा वाले श्लोक दिए गए हैं इनको कुछ इस तरीके से प्रिपेयर करिए कि यह एमडी में आप श्लोक के थ्रू बता पाएँ कि यह किस कला के बारे में बात कर रहा है। नेक्स्ट लेक्चर में हो सकता है कि मैं कोड के बारे में कि कलाओं की जो उपमा दी गई है उन उपमाओं को हम कोड के थ्रू कैसे याद करेंगे, इसके बारे में यदि मुझे समय मिलता है तो मैं इसके बारे में ज़रूर बताऊंगी। अब हम अंतिम शुक्र कला पे चलते हैं, सप्तमी शुक्र धरा कला या सर्व प्राणी नाम सर्व शरीर व्यापनी, यानी कि सभी प्राणियों के शरीर में, सभी पूरे शरीर में ये व्याप्त रहती है। कैसे बताया गया इसको कि जिस प्रकार से यथा पयसी सर्पितु गुणश्च इक्षु रसो यथा, अर्थात जिस प्रकार से दूध में घी व्याप्त रहता है और इक्षु में गुड़ व्याप्त रहता है, उसी प्रकार से शरीरेशु तथा शुक्रम नृणाम, उसी प्रकार से शुक्र जो है वो पूरे शरीर में व्याप्त रहता है। ये यहाँ पे इन्होंने शुक्र को जो गमन की स्थिति है उसको बताया है कि शुक्र कहाँ से गमन करता है। तो पुरुष का शुक्र यहाँ वस्ती द्वार के नीचे दो अंगुल दक्षिण पार्श्व में पुरुष का शुक्र मूत्रमार्ग के रास्ते से बाहर आता है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बताए गए हैं कलाओं को जो कंपेयर किया गया है, थोड़ा सा हम रिलेट कर सकते हैं कि हृदय आवरण कला अर्थात जो हृदय को आच्छादित रखे पेरिकार्डियम, फुफ्फुस आवरण कला जो लंग्स को आच्छादित करे प्लूरा, उदर आवरण कला जो पूरे उदर में प्रेजेंट रहे पेरिटोनियम, मस्तिष्क आवरण जो मस्तिष्क को कवर करे मेनिंजीज। तो इस प्रकार से यह कला का आयुर्वेद के दृष्टिकोण से पूरा चैप्टर समाप्त होता है। धन्यवाद।